हेलो दोस्तों, नमस्ते भाई, कैसे हैं आप सभी लोग? और आज तो बता ही दो कैसे हो, क्योंकि बहुत दिनों से ना आपको मेरी हालचाल मिली थी ना मुझे आपकी, क्योंकि त्योहारों की छुट्टियां, फिर शादियों का सीजन, और कई दिनों के बाद आपके इस प्यारे favourite maths concept king YouTube channel पर मैं एक वीडियो बना रहा हूं आप सभी के लिए। पर्सनली स्टूडियो में मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं मेरे दोस्तों, और मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि इतने <laughs> ज़्यादा दिनों के बाद सारे त्यौहार हमने मनाए, एक शादी भी हुई घर में, ठीक है भाई। बहुत बिजी शेड्यूल के बाद अब फाइनली मैं फ्री हो गया हूं और 2024 के लिए अब मेरे पास आगे मुझे कोई टारगेट दिख नहीं रहा। 2024 के बच्चों के लिए डेडिकेट होकर इस चैनल पे मैं डेली एक कंसेप्चुअल वीडियो या प्रैक्टिस सेशन देने की कोशिश करूंगा, जो कि पूरे यूट्यूब पर सबसे बेस्ट जो है कंटेंट होगा, ठीक है भाई। और आप सब लोग ठीक ही होंगे भाई, सर्दियां शुरू हो गई हैं, जैकेट पैकेट रजाई कंबल गद्दा सब निकाल ही लो भाई, ठीक है ना। हेल्थ का ध्यान रखो, क्योंकि जाती हुई सर्दी और आती हुई सर्दी हमेशा परेशान करती है आदमी को, ठीक है दोस्त। कैसा लग रहा है आपको ये वीडियो? आपको शुरू से लेकर आखिर तक देखना है, क्योंकि इस वीडियो में मैं सिखाने वाला हूं CISF, central industrial security force, है ना, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल का जो CISF HCM का जो हेड कांस्टेबल का पेपर हुआ था 2023 में, जिसका अक्टूबर के महीने में आंसर की आई थी, उसके टॉप 30 सवालों का बेस्ट 30 सवालों का मैं यहां पे आपको सॉल्यूशन कराऊंगा छांट के। लगभग 200 के आसपास क्वेश्चन पूछे गए थे टोटल, और 200 क्वेश्चन में से मैंने 30 बढ़िया सवाल आप लोगों के लिए छांटे हैं जो आपको करने चाहिए। ये सेशन जो बच्चे सीआरपीएफ की तैयारी कर रहे हैं, जो एसएससी जीडी का पेपर देंगे, दिल्ली कांस्टेबल का पेपर देंगे, है भाई, जितने भी हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन सभी के एग्जाम के लिए मोस्ट बेनिफिशियल सेशन है कि लगभग सारे पेपर टीसीएससी करवा रही है, सेम एग्जामिनर पेपर सेट कर रहा है और सेम जैसे दिखने वाले सवाल एग्जाम्स में आ रहे हैं। इसकी जो एलिजिबिलिटी थी केवल ट्वेल्थ पास थी, तो मतलब जो भी बच्चा ट्वेल्थ पास कर चुका है और जिसकी हेल्थ थोड़ी ठीक ठाक है, गांव देहात है, लंबाई हाइट चेस्ट एकदम ठीक है, तो ऐसे बच्चों को ये फॉर्म बिल्कुल नहीं मिस करने चाहिए, ठीक है भाई। चले मेरे दोस्तों, अच्छी खासी वैकेंसी भी इनमें आती है, ठीक है भाई। बॉर्डर पे नहीं रहना आपको, जो हमारे देश की जो इंडस्ट्री है, जो गवर्नमेंट इंडस्ट्री है, उसी में आपको सिक्योरिटी की जो है जॉब करनी होती है। तो टॉप 30 सवालों का सॉल्यूशन मैं आपको कराऊंगा, वन बाय वन आपके सामने क्वेश्चन आएंगे। सारे क्वेश्चन अर्थमेटिक मैथ के, अंकगणित के, एडवांस मैथ के सवाल इसमें नहीं पूछे गए हैं, ना पूछे जाते हैं, ठीक है मेरे प्यारे भाई। आ, स्क्रीन के पे आपका जो है क्वेश्चन आएगा, आप कॉपी खोल लीजिए मेरे साथ साथ, पहले आप खुद सॉल्व करो, फिर वीडियो को जो है चालू करके आप देखो कि हमने कैसे इसको सॉल्व किया है, ठीक है। मुझे बड़ा मजा आ रहा है भैया रिकॉर्ड करने में, और आपको भी बहुत मजा आएगा, बहुत ज्यादा सीख के जाओगे आप कम समय में, गारंटी है मेरी, ठीक है ना। बेवजह की बातें हम करते नहीं, अपने काम से जो है बच्चों को प्रभावित करते हैं। सुनिए, पहला सवाल CISF HCM 2023 के पेपर का बनाए।
आज मैंने सोचा था कि मैं अपने घर से स्टेशन जल्दी पहुंच जाऊंगा। यदि मेरी यात्रा की अवधि यानी कि टाइम पीरियड 20% कम हो जाती है तो गति में कितने प्रतिशत की वृद्धि की जानी चाहिए? देखो, हमें अपने घर से स्टेशन जाना है तो घर से स्टेशन तो डिस्टेंस फिक्स है भैया, घर से स्टेशन तोड़ के जाएगा नहीं, डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड गुणा टाइम। हमको घर से जाना है स्टेशन तक तो डिस्टेंस कांस्टेंट है। अब भैया हमारी जो यात्रा की अवधि है, जो ट्रेवलिंग का टाइम ड्यूरेशन है वो 20% कम हो गया। टाइम ड्यूरेशन जो वो 20% कम हो गया। टाइम कम क्यों लगा भैया, क्यों टाइम कम लगा हमको घर से स्टेशन जाने में? क्योंकि हमने अपनी स्पीड को बढ़ा दिया है। ये पूछा गया कि स्पीड को कितने परसेंट बढ़ाया है। आप जानते हैं कि अगर दो संख्याओं का गुणा एक कांस्टेंट नंबर है तो एक संख्या जिस अनुपात में बदलेगी दूसरी उसके उल्टे अनुपात में बदलेगी। अगर मेरे दोस्तों टाइम 20% कम हो गया, 20% का मतलब होता है जी एक बटे पांच, एक बटे पांच, एक बटे पांच कम हो गया, यानी कि टाइम अगर पहले 5 लग रहा था तो अब 4 लग रहा है, तो स्पीड रिवर्स रेशियो में चेंज होगी मेरे दोस्तों 4 से 5, स्पीड का रेशियो रिवर्स हो जाएगा। कि स्पीड 4 से 5 होगी तो कितनी बढ़ानी पड़ेगी, एक बटे चार, एक बटे चार का मतलब हो गया 25% हमें स्पीड को बढ़ाना पड़ेगा। ठीक है भाई, पर हम थोड़े समझदार हैं, हम ऐसे नहीं करते। टाइम 20% कम हो गया, एक बटे पांच, स्पीड कितनी बढ़ाई होगी, अगर यहाँ एक कम हुआ है तो यहाँ एक ही बड़ा होगा मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना, बटे नीचे बेस वैल्यू आएगी पांच माइनस एक चार, नीचे चार आएगा एक बटे चार, और एक बटे चार मतलब पच्चीस परसेंट स्पीड बढ़ाई होगी। आपको ये नहीं करना है, ना आपको ये लिखना है, ना ये लिखना, आपको ये करना है। सॉल्व करना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है भाई, जल्दी किसने सॉल्व किया ये मायने रखता है। ये बताओ, दो ट्रेन ए और बी की लंबाइयों का योग 270 मीटर है, अच्छा जी, उनकी स्पीड का रेशियो तीन रेशियो पांच है। ए और बी द्वारा एक बिजली के खंभे को पार करने के समय का अनुपात चार रेशियो तीन है। दोनों ट्रेन की लंबाई के बीच का अंतर ज्ञात करिए। बहुत अच्छा सवाल है। देखो, जब भी कोई ट्रेन किसी खंभे को पार करती है या किसी पोल को पार करती है या किसी खड़े आदमी को पार करती है, स्टेशनरी मैन को, तो कितनी दूरी जाती है? ट्रेन खुद की लंबाई के बराबर डिस्टेंस कवर करती है। भाई जैसे खंभा है, अब इसको एक ट्रेन पार करेगी, ये ट्रेन है, तो कितनी डिस्टेंस चलनी पड़ेगी इस ट्रेन को? अपनी खुद की लंबाई क्रॉस करके ओवरटेक करके आगे जाना पड़ेगा। आप बोलोगे हाँ जी सर। दोनों ट्रेन की लंबाई के बीच अंतर पूछा, दो अलग अलग ट्रेन है, दो ट्रेन की स्पीड का रेशियो तीन रेशियो पांच है। एक खंबे को पार करने में, बिजली खंबे को पार करने में जो उन्हें टाइम लगा, टाइम का रेशियो चार रेशियो तीन है। तो दोनों ट्रेन की लंबाई यानी कि लेंथ का रेशियो क्या होगा? लेंथ मतलब स्पीड और टाइम के रेशियो की गुणा कर देंगे, दोनों की गुणा करेंगे अभी, तो तीन की चार में गुणा तीन चौक बारह और फिर पांच की तीन में गुणा पंद्रह, तो भैया तीन से कट ही गया मेरे दोस्तों, कितना आ जाएगा चार रेशियो पांच। तो दोनों ट्रेन की लंबाई का रेशियो चार रेशियो पांच आ गया।
दोनों ट्रेन की लंबाई का योग 270 है, 4 और 5 दोनों ट्रेन की लंबाई का योग है 9 यूनिट, 9 यूनिट की वैल्यू सवाल में 270 मीटर दी हुई है। आपसे दोनों ट्रेन की लंबाई का अंतर यानी कि 4 और 5 का डिफरेंस 1 यूनिट की वैल्यू पूछी है, एक की वैल्यू आ जाएगी दो सौ सत्तर बटे नौ, तीस मीटर, 30 मीटर इस सवाल का आंसर था, सी ऑप्शन। बात समाप्त, कुछ दम नहीं है सवाल में। सवाल नंबर 4 बोला है किसी धनराशि पर 3 साल के लिए 6% की दर से साधारण ब्याज प्रति वर्ष 10% की दर से 2 साल के लिए 7500 रुपए पर चक्रवृद्धि ब्याज का आधा है, साधारण ब्याज पर रखी गई राशि क्या है? ऑप्शन आपके सामने। देखो मेरे दोस्तों सवाल को ढंग से पढ़ो। किसी धनराशि पर 3 साल के लिए 6% की दर से साधारण ब्याज कितना होगा? सिंपल इंटरेस्ट एक साल में 6%, 3 साल में कितना होगा? तीन छिंग अठारह, एक साल में 6% साधारण ब्याज है तो 3 साल में कितना ब्याज मिलेगा? 18%। जितना पैसा आप इन्वेस्ट करोगे सिंपल इंटरेस्ट पे उसका उस धनराशि का 18% आपको ब्याज मिल जाएगा। सिंपल इंटरेस्ट जो है वो क्या है? वो 10% की दर से 2 साल के लिए 7500 रुपए पर चक्रवृद्धि ब्याज का आधा है। अगर एक साल में 10% ब्याज है तो 2 साल में कितना होगा? 21%। 10 और 10 का सक्सेसिव 21% कंपाउंड इंटरेस्ट मिलेगा। अगर 3 साल होता दस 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 का सक्सेसिव 33.1% कंपाउंड इंटरेस्ट मिलता। तो जो सिंपल इंटरेस्ट है 18% जो आपको मिला है वो कंपाउंड इंटरेस्ट का आधा है। कितनी राशि पर? 7500 रुपए पर 2 साल में कितना कंपाउंड इंटरेस्ट मिलेगा? 10% के हिसाब से 21%। 7500 रुपए का 21%, इतना कंपाउंड इंटरेस्ट मिलेगा, इसका आधा 1/2, यानी कि ये 18% की वैल्यू आ गई। क्लियर है? और आपसे क्या पूछा है? सिंपल इंटरेस्ट पर इन्वेस्टेड राशि पूछी है, 100% की वैल्यू। ये परसेंटेज से 2 जीरो कटी जाना है मेरे दोस्तों, आप बोलोगे हाँ जी सर अभी तो ये आएगा पिछहत्तर गुणा इक्कीस बटे दो, सेवेंटी फाइव गुणा इक्कीस बटे दो, ये 18% की वैल्यू है। तो 1% की वैल्यू क्या आएगी मेरे दोस्तों? बटे अठारह हो जाएगा। 100% की वैल्यू आ गई भैया। अभी प्रिंसिपल हमेशा 100% होता है, मल्टीप्लाई बाई 100, और यही आपको यहां से सॉल्व करना है। ठीक भाई, कर पाओगे क्या? बिल्कुल कर पाओगे। अभी 3 से आपका जो है पिछहत्तर पच्चीस बार कटेगा और ये 6 बार, और ये 3 से तीन सत्ते इक्कीस और ये तीन दूनी छह, फिर 4 से 4 से 100 जाएगा 25 बार, तो 25 गुणा पच्चीस छह सौ पच्चीस सत्ते, छह सौ पच्चीस की सात में गुणा करेंगे तो बयालीस सौ और एक सौ पिछहत्तर, तैतालीस सौ पिछहत्तर आ गया, 4375 रुपीज। और ये सवाल का ब्यूटीफुल आंसर होगा बी ऑप्शन एकदम सही है। जैसे जैसे सवाल बोले वैसे वैसे करते जाना है, एक स्टेप में आंसर आएगा। The square root of five plus three root two into five minus three root two, इसका वर्गमूल बताओ। मैं ऐसा नहीं कि भैया सवाल मुश्किल हैं या मैंने बहुत मुश्किल डिफिकल्ट सवाल आपको छांट के करवा रहा हूं, नहीं, पेपर का लेवल ही यही है और यही अच्छे सवाल और ऐसे ही सवाल इन एग्जाम्स में आते हैं, ठीक है ना। बट पेपर में ये सवाल भी मुश्किल लगते हैं, इनको करने में बच्चों को हाथ पांव फूलते हैं।
यहां पे तो हो जाते हैं घर पे बैठ के, क्यों? कि पेपर में समय कम होता है, प्रेशर भी होता है। वर्गमूल आपको निकालना है, इसका अंडर रूट आपको निकालना है, ठीक है ना। अच्छा जी, देखो आप ये बात जानते हैं कि a प्लस बी गुणा ए माइनस बी क्या होता है, a square minus b square, आपको इसका अंडर रूट निकालना है। A प्लस बी गुणा a minus b, a square minus b square, तो पांच का स्क्वायर पच्चीस माइनस थ्री रूट टू का स्क्वायर क्या होगा, थ्री रूट टू का स्क्वायर अठारह, तीन का स्क्वायर नौ, रूट दो का दो, तो पच्चीस माइनस अठारह सात, यानी कि रूट सात इसका आंसर हो जाएगा। कुछ ज्यादा दिक्कत वाली बात है नहीं। दो रेलगाड़ियां, एक 335.5 मीटर लंबी, दूसरी 464.5 मीटर लंबी है। दो समांतर पटरियों पर विपरीत दिशाओं में आ रही हैं, अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है जी। अपोजिट डायरेक्शन में दो ट्रेन आ रही हैं और वो दोनों ट्रेन एक दूसरे को 20 सेकंड में पार करती हैं। प्रत्येक घंटे में दोनों ट्रेन की कंबाइंड स्पीड क्या होगी, the combined speed of the two train in every hour, यानी कि दोनों ट्रेन की स्पीड का योग पूछा है किलोमीटर प्रति घंटे में। एवरी आवर दोनों ट्रेन की कंबाइंड स्पीड का मतलब दोनों ट्रेन की स्पीड का सम बताओ और आंसर बताना है किलोमीटर पर आवर में। आप जानते हैं कि जब भी दो ऑब्जेक्ट एक दूसरे की ओर चलते हैं, दो ट्रेन एक दूसरे की ओर चलते हैं, तो रिलेटिव स्पीड क्या होती है, S one plus S two. तो भैया रिलेटिव स्पीड होगी S one plus S two और रिलेटिव स्पीड बराबर डिस्टेंस बटे टाइम। जब दो ट्रेन एक दूसरे को पार करते तो कितनी डिस्टेंस कवर करेंगे, दोनों की लंबाइयों का सम। जब मैं इसको जोड़ूंगा तो कितना आएगा, 400, 300, 700 और कितना आ जाएगा 35.5 और 64.5, 60 और 30 90 और 5.5 और 4.5, ठीक है भाई, ये आ जाएगा आपका 10। तो ये हो जाएगा मेरे दोस्तों आपको यहाँ पे आठ सौ, एट हंड्रेड हो गया। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, 800 मीटर। समय कितना लगा, बीस, बीस सेकंड। ये आंसर मीटर पर सेकंड में आया है, मीटर पर सेकंड में, लेकिन ये थोड़ा ना पूछा है, आंसर तो किलोमीटर पर आवर में पूछा है। किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करने के लिए आपको अट्ठारह बटे पांच से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में बदलना है तो अट्ठारह बटे पांच से गुणा कर दो, बीस पंजे सौ से दो जीरो कट जाएगा, अट्ठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, ए ऑप्शन आंसर है। बात समाप्त, इस सवाल में कुछ जरूरत है ही नहीं करने की। अगला सवाल सेवन नंबर सवाल, CISF Head Constable का करो। अच्छा सवाल है, बढ़िया लैंग्वेज लिखी हुई है भैया, ट्वेल्थ पास बच्चे के लिए, ठीक है, ग्रेजुएशन वाले के नहीं, ट्वेल्थ पास के बच्चे की मानसिकता के हिसाब से सोचिए, उसको अच्छा लगेगा इस सवाल करने में। दो प्रकार के स्टेनलेस स्टील में क्रोमियम और स्टील का अनुपात दो रेशियो ग्यारह और पांच रेशियो इक्कीस है। अच्छा, दो टाइप के स्टेनलेस स्टील है, उनमें क्रोमियम और स्टील जो इस्तेमाल हुई है वो पहले वाले में दो रेशियो ग्यारह है और दूसरे में क्रोमियम स्टील का रेशियो पांच रेशियो इक्कीस है। यदि इन दो प्रकार के पढ़िएगा, यदि इन दो प्रकार के स्टेनलेस स्टील को एक साथ मिलाकर एक नया स्टेनलेस स्टील बनाया जाता है जिसमें क्रोमियम और स्टील का अनुपात सात रेशियो बत्तीस है, दोनों को मिक्स करके एक नए टाइप का स्टेनलेस स्टील बनाया जिसमें क्रोमियम और स्टील का रेशियो सात रेशियो बत्तीस है, तो वह रेशियो बताओ जिसमें इन दोनों स्टेनलेस को एक साथ मिलाया गया, दोनों स्टेनलेस जो है वो स्टील को किस अनुपात में मिलाया गया। तो ये सवाल क्या है, एलिगेशन वाला। अभी दो टाइप के स्टेनलेस स्टील को मिला के एक नए टाइप का हमने बना दिया। तो चाहे आप क्रोमियम में फोकस कर लो चाहे स्टील पे, इच्छा आपकी, भैया मैं तो क्रोमियम पे फोकस कर लूंगा मेरे दोस्तों, ठीक है भाई, ज्यादा चमकदार होता है ये। आप बोलोगे जी सर बहुत बढ़िया। आप बताओ पहले वाले स्टेनलेस स्टील में कितना क्रोमियम है, ठीक है ना, पहले क्रोमियम का रेशियो लिखा है ना, तो टोटल हो गया तेरह, ग्यारह दो तेरह, तेरह में से दो पार्ट आपका क्रोमियम है। दूसरे में कितना क्रोमियम है, तो आप कहोगे सर पांच और इक्कीस छब्बीस, छब्बीस में से पांच पार्ट क्रोमियम है। जब दोनों को मिलाया तो जो रिजल्टेंट, जो परिणामी आपने बनाया है उसमें कितना क्रोमियम है, सात, टोटल कितना उनतालीस, बत्तीस सात उनतालीस, थर्टी नाइन में से सेवन पार्ट। अब एलिगेशन लगाएंगे फ्रैक्शन में मुश्किल है, तो हमने क्या सिखाया कि जब भी ऐसा कुछ फंस जाओ तो जिनके डिनोमिनेटर जो हर है तेरह, छब्बीस और उनतालीस, इनका एलसीएम तीनों से कटने वाला नंबर होता है सेवेंटी एट। पूरे डाटा को सेवेंटी एट से गुणा कर दो तो तेरह छिंग अठहत्तर, फिर दो छिक्का बारह, क्या देखेंगे छब्बीस तीन अठहत्तर, तीन पंजे पंद्रह, फिर यहाँ उनतालीस, उनतालीस दूनी अठहत्तर, दो सत्ते चौदह, ठीक है भाई, पंद्रह माइनस चौदह एक हो जाएगा और चौदह में से बारह घटाएंगे दो हो जाएगा। तो रेशियो आ गया मेरे दोस्तों एक रेशियो दो, जो कि बनेगा आपका option number B. B option इसका एकदम सही आंसर है, हर बालक कर पाएगा, एलिगेशन का सवाल था। अगला क्वेश्चन आठवां, राघव और अनुज ने नौ हजार रुपए के लिए कुछ काम करने का प्रयास किया। राघव अकेले इसे अट्ठारह दिन में कर सकता है, अनुज अकेले बारह दिन में कर सकता है। राहुल की मदद से उन्होंने छह दिनों में काम पूरा किया। राहुल को कितना पैसा मिला होगा नौ हजार में से? देखिए जो आदमी जितना काम करेगा उसको उतना पैसा मिलेगा, और कोई आदमी की एफिशिएंसी जितनी होगी, भाई कोई आदमी की कार्य क्षमता जिस अनुपात में होगी वो उतना ही काम कर पाएगा, यानी कि पैसा जो है वो एफिशिएंसी के रेशियो में बांटा जाएगा। तो मुझे केवल यहां से एफिशिएंसी निकालनी है। राघव जी ये काम को अट्ठारह दिन में कर सकते हैं, अनुज बारह दिन में कर सकता है, और तीनों राघव, अनुज और राहुल तीनों ने मिलकर काम को छह दिन में किया। तो मैं काम मान लेता हूं सपोज अठारह बारह छह का एलसीएम छत्तीस यूनिट आपका टोटल वर्क है। हाँ, तो राघव की एफिशिएंसी दो आ गई, अनुज की एफिशिएंसी तीन आ गई, बारह तेरह छत्तीस, तीनों की एफिशिएंसी आ गई छह।
यानी कि तीनों की एफिशिएंसी टोटल मिलाकर छह है ऑल, जिसमें से राघव की एफिशिएंसी दो है, अनुज की तीन है, दो और तीन पांच हो गया, तो राहुल की कितनी बची? एक। छह में से दो और तीन पांच घटाएंगे एक, तो राहुल की एफिशिएंसी टोटल का वन बाई सिक्स है, तो राहुल को पैसा भी टोटल का यानी कि नौ हजार रुपए का वन बाई सिक्स मिलना चाहिए। नौ हजार रुपए का वन बाई सिक्स आएगा पंद्रह सौ रुपए राहुल को मिलेगा। बात समाप्त। अच्छा सवाल, आशिम किसी काम का एक बटे चार हिस्सा दस दिन में पूरा कर सकता है, इसाक चालीस परसेंट काम बारह दिन में कर सकता है, आलम एक बटे पांच काम चार दिन में कर सकता है। आशिम, इशाक और आलम द्वारा पूरा काम एक साथ करने में कितने दिन लगेंगे? टाइम एंड वर्क का इजीएस्ट सवाल। आसिम एक बटे चार काम दस दिन में कर रहा है, तो ये आसिम पूरा काम कितने दिन में करेगा? चालीस दिन में, फोर्टी। सिंपल सी बात है, अगर कोई आदमी एक बटे चार काम दस दिन में कर रहा है तो पूरा काम कितने दिन में करेगा? दोनों तरफ चार से गुणा करनी पड़ेगी ना, तभी तो एक आएगा चालीस दिन में। इसाक चालीस परसेंट काम बारह दिन में करता है, इसाक चालीस परसेंट का मतलब होता है दो बटे पांच, दो बटे पांच काम बारह दिन में करता है, दो की वैल्यू बारह है, छह गुना तो पांच की वैल्यू छह गुना तीस। इसाक पूरा काम करेगा तीस दिन में। आलम एक बटे पांच काम चार दिन में करता है, एक बटे पांच काम चार दिन में, तो जो आलम है ये पूरा काम कितने दिन में करेगा? ये करेगा मेरे दोस्तों बीस दिन में, ट्वेंटी डेज में। पूछा तीनों मिलकर पूरा काम कितने दिन में कर लेंगे, तो चालीस तीस बीस का एलसीएम वन ट्वेंटी। इजीएस्ट सवाल है, बार बार पेपर में आता है। टोटल वर्क है ना, एलसीएम को आप टोटल वर्क मान लेंगे, इजी हो जाएगा। आसिम पूरा काम चालीस दिन में करता है तो एक दिन में कितना करता है? तीन। ये इसाक पूरा काम तीस दिन में करता है, एक दिन में कितना काम करेगा? एक सौ बीस को तीस से भाग करेंगे चार, इसकी एफिशिएंसी आ जाएगी छह। तो तीनों लोग मिलकर एक सौ बीस यूनिट काम करेंगे मेरे दोस्तों, कितनी एफिशिएंसी के साथ? अभी तीन चार सात छह तेरह, तो कितना समय लगेगा? एक सौ बीस बटे तेरह दिन। अब बटे तेरह जाएगा तो तेरह निम्मा एक सौ सत्रह, अभी बचेगा तीन, नौ से ही तीन बटा तेरह दिन। बात समाप्त। आगे चलते हैं। लगातार दो छूट मिलने के बाद नौ सौ रुपए की सूची मूल्य वाला एक कैलकुलेटर छह सौ बारह रुपए में उपलब्ध है। यदि दूसरी छूट का मूल्य पंद्रह परसेंट है तो पहली छूट का परसेंटेज क्या है पूछा गया है। लगातार दो छूट मिली नौ सौ रुपए के सामान पर, और दो छूट मिलने के बाद कैलकुलेटर को छह सौ बारह में बेचा गया। दूसरी छूट पंद्रह परसेंट है, पहली छूट क्या है? देखो डिस्काउंट आगे पीछे कैसे भी करो कोई फर्क नहीं पड़ता, डिस्काउंट लगातार सक्सेसिव दिए जाते हैं। अगर मैं आपसे कहूं कि किसी सामान पर एक्स परसेंट और वाई परसेंट का सक्सेसिव डिस्काउंट दिया गया, या पहले वाई परसेंट फिर बाद में एक्स परसेंट का क्रमागत छूट दी गई, दोनों का मतलब एक ही होगा। तो अगर एक कैलकुलेटर का मार्क्ड प्राइस जो लिस्ट मूल्य है नौ सौ रुपए, नौ सौ रुपए पर आपने एक डिस्काउंट दिया पंद्रह परसेंट का छूट, पंद्रह परसेंट छूट देने का मतलब है कि प्राइस को पंद्रह परसेंट कम कर दो। अब नौ सौ रुपए को पंद्रह परसेंट कम कर दोगे तो कितना हो जाएगा? नौ सौ का पिचासी परसेंट, एट्टी फाइव परसेंट, एट्टी फाइव परसेंट मतलब पॉइंट एट फाइव। कैलकुलेटर का प्राइस इतना हो गया।
इस प्राइस पर एक डिस्काउंट और दिया गया है और वो एक डिस्काउंट और देने के बाद कैलकुलेटर को छह सौ बारह रुपए में बेचा गया है। तो आपसे पूछा बताओ वो डिस्काउंट क्या है, तो आप रेशियो ले लो मेरे दोस्तों इसका। क्लियर? आप बोलोगे हाँ सर, दशमलव से दो जीरो कटेगी, पिचासी सत्रह से कटता तो कटना ही चाहिए, सत्रह पंजे पिचासी, सत्रह तीन इक्यावन, दस सत्रह छिक्का एक सौ दो, छत्तीस आ गया। नौ से छत्तीस चला गया जी चार बार, ये आ गया पांच रेशियो चार। यानी कि डिस्काउंट जब हम देते हैं पहला तो पांच का सामान चार में हो जाता है, तो आप डिस्काउंट कितना दे रहे हो, एक का, एक बटे पांच, और एक बटे पांच का मतलब ट्वेंटी परसेंट, तो बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया गया मेरे दोस्तों पहला वाला। बात समाप्त, बहुत इजी तरीका है ये वाला। अगला प्रश्न, एक चुनाव में दस परसेंट वोटर्स ने वोट नहीं डाले, अच्छा जी, पैंसठ वोट इनवैलिड पाए गए, अच्छा भाई साहब, दो दोनों उम्मीदवार के बीच विजेता उम्मीदवार को सूची में सभी मतदाताओं का अड़सठ परसेंट वोट मिले, अच्छा है ना, दो कैंडिडेट के बीच चुनाव हो रहा है तो जो विनिंग कैंडिडेट है उसे ऑल वोटर्स का, जितने भी वोटर हैं वोटिंग लिस्ट में, वोटिंग लिस्ट में जितने भी वोटर इनरोल्ड हैं उसका 68 परसेंट जीतने वाले को मिला है, और वो तेरह सौ निन्यानवे वोटों से जीता है। कितने से? तेरह सौ निन्यानवे। तो आपसे पूछा कितने वोट्स इनरोल्ड हैं टोटल, ये सवाल है आपके सामने, सुनो मेरे प्यारे भाई। देखो मेरे दोस्त, ये एक स्पेशल सवाल है जिसको हम शिफ्टिंग के तरीके से सॉल्व करते हैं। यहां पे वैलिड वोट का 68 परसेंट नहीं, ऑल वोटर्स वोटिंग लिस्ट का 68 परसेंट मिला जीतने वाले उम्मीदवार को। ध्यान से सुनेगा भाई, जैसे मान लिया कि एक गांव में जब भी कोई चुनाव होने होते हैं तो एक लिस्ट निकालता है चुनाव आयोग, इसमें उन सभी लोगों के नाम लिखे होते हैं जो वोट देने के लिए योग्य हैं। सौ परसेंट वोटर्स के नाम उसमें लिखे होते हैं। अब सौ परसेंट में से दस परसेंट ने तो वोट डाले ही नहीं भाई, हमारी तरह दूर रहते हैं वो, यानी कि वोट डाले केवल नब्बे परसेंट लोगों ने, नब्बे परसेंट लोगों ने वोट डाले हैं। ठीक है भाई साहब, अब इन डाले गए वोटों में से जितने वोट डले पैंसठ वोट इनवैलिड हो गए, सिक्सटी फाइव वोट चुनाव आयोग ने खारिज कर दिए, निरे जो है निषेध कर दिया उनको। अब विजेता उम्मीदवार को सभी वोटर्स का 68 परसेंट वोट मिला। सभी वोटर हैं कितने? सौ परसेंट। सौ परसेंट का 68 परसेंट कितना होता है? 68। अब यानी कि जीतने वाले उम्मीदवार को 68 परसेंट वोट मिला है जीतने वाले उम्मीदवार को। देखिए हार जीत का फैसला तो इसी नब्बे परसेंट में से होना है, और जीतने वाला उम्मीदवार कितने वोटों से जीता है? तेरह सौ निन्यानवे वोटों से जीता है। देखो सौ परसेंट में से दस परसेंट लोगों ने वोट डाले नहीं तो नब्बे परसेंट लोगों ने वोट डाले, डाले गए वोटों में से भी पैंसठ वोट इनवैलिड हो गए। सुनो मेरी बात सुनना, अगर मैं इन पैंसठ वोट को इनवैलिड ना करा के मैं हारने वाले उम्मीदवार को दे देता हूं, हारने वाले को, यानी कि जो उम्मीदवार हार रहा है मैं पैंसठ वोट इनवैलिड ना करा के उसको दे देता हूं, यानी कि मेरे दोस्तों, जैसा आप चुनाव में खड़े हो, आप जीत रहे हो, अगर आपके विरोधी को, आपके जो अपोजिट में आदमी खड़ा उसको पैंसठ वोट ज्यादा मिल जाए तो आप पैंसठ कम वोटों से जीतोगे। तो अगर मैं पैंसठ वोट इनवैलिड ना करा के हारने वाले को दे दूं तो जीतने वाला उम्मीदवार पैंसठ कम वोटों से जीतेगा। तो फिर कितने वोटों से जीतेगा? One three three four, one three three four वोटों से वो जीतेगा। जबकि जीतेगा कितने से? नब्बे परसेंट में से सिक्सटी एट परसेंट जीतने वाला ले गया, तो हारने वाले को कितना मिला होगा? नब्बे में से सिक्सटी एट माइनस करो, बाईस परसेंट। यानी कि जीतने वाले को सिक्सटी एट परसेंट मिला, हारने वाले को बाईस परसेंट मिला, तो कितने के अंतर से जीता है जीतने वाला? सिक्सटी एट में से बाईस घटाएंगे फोर्टी सिक्स, यानी कि फोर्टी सिक्स परसेंट के डिफरेंस से जीता है। जबकि जीता कितने से? तेरह सौ चौंतीस वोटों से। आपसे वोटिंग लिस्ट पूछिए, सौ परसेंट निकाल सकते, तेईस से कट जाएगा, अभी या छियालीस से भी काट सकते हैं मेरे दोस्तों। छियालीस दूनी बानवे, बानवे के बाद बचेगा मेरे दोस्तों तैतीस और आठ, इकतालीस, फोर वन फोर। अभी अब फोर वन फोर कितनी बार जाएगा छियालीस से मेरे दोस्तों? अभी नौ बार, तीन सौ साठ और चौवन, नौ बार चला जाएगा, यानी कि एक परसेंट की वैल्यू आ गई उनतीस, उनतीस बार कट गया, वन परसेंट ट्वेंटी नाइन आ गया। आपसे पूछा find all the voters in voting list, नामांकित मतों की कुल संख्या सौ परसेंट आपसे पूछा, यानी कि उनतीस सौ। और इस सवाल का आंसर होगा सी ऑप्शन। खत्म सवाल। आपसे ये पूछा होता कि कुल कितने वोट डाले गए, तो आप नब्बे परसेंट की वैल्यू निकालते। तो बेस्ट तरीका है, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए मेरे दोस्तों, आप इसको शिफ्टिंग से ही करना, अदरवाइज आपको ये एक्स मान के करना पड़ेगा और जो आपका बहुत टाइम ले लेगा, ठीक है ना। शिफ्टिंग मेथड है, बेस्ट तरीका है इस टाइप के क्वेश्चन को करने का। ये बताओ, जब पानी जमकर बर्फ बन जाता है तो उसका आयतन दस परसेंट बढ़ जाता है, यदि वह बर्फ पिघल जाए तो आयतन कितने परसेंट कम हो जाएगा? बहुत बेहतरीन और बेसिक सवाल है, है ना। समझदार बालक तो बिना लिखे ही कर लेगा, लेकिन मैं आपको इतना समझदार नहीं मानता, मैं आपको लिख के बताऊंगा। जब पानी जमकर बर्फ बनता है तो उसका वॉल्यूम दस परसेंट बढ़ जाता है। दस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू एक बटे दस, यानी कि पानी का वॉल्यूम अगर दस था तो जब वो बर्फ बना तो वॉल्यूम एक बढ़ गया ग्यारह, दस से ग्यारह हो गया वॉल्यूम। जब ये बर्फ वापस पानी में बदलेगा, पिघल जाएगा, जब बर्फ पिघल जाएगी तो वॉल्यूम कितना कम हो जाएगा? बर्फ पिघल के पानी बनेगी तो वॉल्यूम ग्यारह से दस हो जाएगा, कितना कम हो जाएगा? एक, एक बटे ग्यारह कम हो जाएगा। और एक बटे ग्यारह का मतलब कितना होता है परसेंटेज में? सी ऑप्शन, nine is to one by eleven percent कम हो जाएगा भाई जब बर्फ से पिघल के पानी बनेगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। अच्छा क्वेश्चन, मतलब बढ़िया लैंग्वेज है। Convert it into vulgar fraction, इस साधारण अंश को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, सिंप्लीफाइड फ्रैक्शन में, सरलतम भिन्न में बदलना है। पॉइंट फाइव एट सेवन, देखो एट और सेवन के ऊपर डॉट लगे हुए हैं, डॉट, ये डॉट का मतलब क्या है? पॉइंट फाइव एट सेवन, एट और सेवन के ऊपर डॉट लगा हुआ, अगर आप यहाँ पे गौर से देखो दिखाई दे रहा है ना आपको, डॉट का मतलब होता है देसी भाषा में बार, ये मतलब है इसका। और पॉइंट फाइव एट सेवन बार का मतलब है पॉइंट फाइव Eight seven eight seven eight seven eight seven, ये एक नॉन टर्मिनेटिंग और रिपीटिंग डेसिमल है, ठीक है ना, समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई परेशानी नहीं। Point five eight seven eight seven eight seven eight seven eight seven, ठीक है जी, आप बोलोगे हाँ सर, ये मतलब हुआ। इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, क्या आप इसका कंसेप्ट जानते हैं? दशमलव के बाद दो डिजिट के ऊपर बार है तो दो नौ आएगा, जितने डिजिट के ऊपर बार है उतने नौ आएंगे। एक डिजिट के ऊपर बार नहीं है तो भैया एक जीरो आएगा। ऊपर क्या है भाई? ऊपर नंबर है 587, 587 में 5 के ऊपर बार नहीं है, जिसके ऊपर बार नहीं वो माइनस करना है, माइनस का 5। ये कंसेप्ट कह लो, शॉर्ट ट्रिक कह लो मेरे दोस्तों, यही है, ठीक है जी। तो 587 में से 5 घटाऊंगा तो 582 आएगा और नीचे बचेगा जी 990। ठीक है भाई। अब यानी कि नीचे 167 तो कतई नहीं बनने वाला, ये उत्तर नहीं है, ठीक है भाई। इससे जाएगा भाई, 2 से भी कट रहा है ऊपर नीचे और 3 से भी कट रहा है, यानी कि 6 से कट रहा है तो 6 निम्मा चौवन और 4 6 सत्ते बयालीस, नाइन्टी सेवन, ऊपर 97 बचेगा। ये आंसर है बी ऑप्शन, 6 से काटेंगे तो। <coughs> समझ में आई स्टूडेंट्स बात आप लोगों को? बहुत आसान सवाल है, बताएं। सवाल नंबर है 14, करो। यस, अभी थोड़ी देर इस वीडियो को बनाने से पहले मैंने एक शॉर्ट्स भी रिकॉर्ड करी है हमने अपने channel maths wonder in seconds के लिए मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना, उसमें ये सवाल करवाया है। दो उम्मीदवार के बीच एक चुनाव में 20% मतदाताओं ने वोट डाले। दो उम्मीदवार के दो उम्मीदवार के बीच एक चुनाव हुआ, 20% लोगों ने वोट डाले, जिसमें से 5% वोट इनवैलिड है। अच्छा भाई साहब, एक उम्मीदवार को 9500 वोट मिले, जो कुल वैलिड वोट का, देखो यहाँ पे कुल वैलिड वोट का, टोटल वोट का नहीं, वैलिड वोट का 20%, एक उम्मीदवार को 9500 वोट मिले जो कुल वैलिड वोट का 20% है। तो उस चुनाव में नामांकित मतों की कुल संख्या, टोटल वोटर्स बताओ कितने इनरोल हैं इलेक्शन में, ये निकालना है। माना भाई जैसे एन वोटर है, ये सिंपल सवाल है, सक्सेसिव वाला सवाल है। जैसे एक चुनाव में टोटल एन वोटर इनरोल हैं, अब एन में से 20% ने वोट डाले, तो 20% का मतलब है 1/5। तो टोटल अगर एन लोग इनरोल हैं तो उसमें से 20% ने वोट डाले, डाले गए वोट है जो आपके सामने लिखा है, डाले गए हैं वोट। अब इन डाले गए वोटों में से 5% इनवैलिड हो गए, 5% का मतलब 1/20। अगर 1/20 इनवैलिड हो गए 5%, तो बाकी के 95% वैलिड हैं। अगर 1/20 वोट खराब है तो बाकी का 19/20 अभी बाकी का 19/20 जो है वो आपके वैलिड वोट हैं। तो ये जो लिखा है आपके सामने लिखा है वैलिड वोट, वैलिड वोट, बात को समझे।
अगर पांच परसेंट वोट इनवैलिड है तो बाकी के पिचानवे परसेंट, पिचानवे परसेंट का मतलब उन्नीस बटे बीस है, वैलिड वोट है, तो यह है वैलिड वोट। अब एक उम्मीदवार को पिचानवे सौ वोट मिले जो वैलिड वोट का बीस परसेंट है। अब एक उम्मीदवार को वैलिड वोट का बीस परसेंट मिला, बीस परसेंट का मतलब एक बटे पांच, इतना वोट मिला एक उम्मीदवार को, वैलिड वोट का बीस परसेंट, और वोट मिला कितना है पचानवे सौ। आपसे पूछा कितने वोटर्स इनरोल हैं, बस हो गया सवाल। सॉल्व करके इनका मान निकालने, कोई बालक भी कर लेगा दूध पीता हुआ। अभी उन्नीस से पचानवे सौ कटेगा पांच सौ बार, तो एन आ जाएगा मेरे दोस्तों पांच पच्चे पच्चीस और गुणा बीस पांच सौ, पांच सौ की पांच सौ में गुणा करेंगे तो पच्चीस के आगे चार जीरो आ जाएगा। ठीक है भाई, ढाई लाख। डी ऑप्शन इस सवाल का आंसर है। कर पाएंगे, ठीक है ना। चलिए, ये सिंपल क्वेश्चन था। दो स्टेशन के बीच प्रथम श्रेणी और द्वितीय श्रेणी के ट्रेन किराए का अनुपात पांच रेशो तीन है। भाई एक ट्रेन में फर्स्ट क्लास है, सेकंड क्लास है। फर्स्ट क्लास में बढ़िया एसी लगा हुआ है, सेकंड क्लास में मेरे दोस्तों पंखा भी नहीं है। उनके किरायों का रेशियो, किराए का अनुपात पांच रेशियो तीन है फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास का। और प्रथम और द्वितीय श्रेणी में यात्रा करने वाले यात्रियों की संख्या एक रेशियो पैंतालीस है। फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास में जो पैसेंजर ट्रेवल कर रहे हैं उनकी संख्या एक रेशियो पैंतालीस के अनुपात में है। यदि छप्पन सौ अट्ठाईस रुपया किराया वसूला जाता है तो प्रथम श्रेणी के यात्रियों से कितनी रकम वसूली गई है प्रथम श्रेणियों के यात्रियों से? अब बताओ मेरे दोस्त। तो एक ट्रेन में फर्स्ट सेकंड क्लास है, किराए का अनुपात क्या है पांच रेशियो तीन। पहले फर्स्ट क्लास का टिकट पांच रुपए का है, सेकंड क्लास का तीन रुपए का है। अब जो पैसेंजर ट्रेवल कर रहे हैं वो एक रेशियो पैंतालीस के अनुपात में। फर्स्ट क्लास में अगर एक पैसेंजर है तो सेकंड क्लास में पैंतालीस पैसेंजर है, फोर्टी फाइव पैसेंजर है भाई। तो कितना किराया होगा मेरे दोस्तों, मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। कुछ सोचो ना, सपोज आप ट्रेन में जाओ, ट्रेन में दस आदमी सफर कर रहे हैं और एक आदमी का टिकट पांच रुपए का है, तो कितना किराया मिलेगा, दस गुणा पांच पचास रुपए। वही तो चीज किया हमने, सीधी सीधी गुणा कर दी। तो मेरे दोस्तों ये आ गया मेरे दोस्तों, ये रकम का अनुपात है, किराए की वसूली आ गया मेरे दोस्तों, ठीक है ना। चलो रकम का अनुपात आ गया जो फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास से वसूली गई है। इससे चला जाएगा पांच से, पांच से चला जाएगा पैंतालीस बार, पांच राम पैंतालीस, तो हो गया एक रेशियो सत्ताईस, वन रेशियो ट्वेंटी सेवन। इस रेशियो में फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास से पैसा उठाया गया है। टोटल कितना है भाई, छप्पन सौ अट्ठाईस रुपए, five six two six eight रुपए की वसूली हुई है। प्रथम श्रेणी यात्रियों ने कितना दिया है, एक unit. Out of total, total कितना हो जाएगा, एक और सत्ताईस अट्ठाईस, टोटल हो जाएगा अट्ठाईस। अट्ठाईस से काटेंगे तो कितनी बार जाएगा, अट्ठाईस दूनी छप्पन, जीरो अट्ठाईस एकम अट्ठाईस, दो सौ एक रुपए। सी ऑप्शन सवाल का आंसर है, बड़े कम दे रहे हैं, इसलिए हम कहते हैं कि गरीब आदमी ही सरकार को पैसा कमा के देता है। ठीक है जी, आगे चलेंगे। सवाल नंबर सोलह, ऐसा सवाल है ये, ऐसा सवाल, बोतल ए से बोतल बी में पानी की मात्रा का अनुपात चार रेशियो सात है।
दो बोतल है ए और बी, उनमें पानी की मात्रा का अनुपात है चार रेशियो सात। अच्छा जी ऐसा है, यदि ए में पानी का एक बटे चार बी में डाल दिया जाए और फिर बी से पानी का एक बटे चार भाग ए में डाल दिया जाए तो नया अनुपात क्या होगा? दो बोतल है ए बी, पानी का रेशियो चार रेशियो आता है, ए से पानी का एक बटे चार भाग बी में डाल दिया जाए, वाटर है वाटर का रेशियो एक बटे चार पानी निकाला ए से बी में डाल दिया। अब जैसे ए में कितना पानी है चार, अब चार का एक बटे चार कितना होता है वन, अब ये वन यहां से निकाला मेरे दोस्तों और ये बी में डाल दिया तो अब कितना हो जाएगा? अब ये हो जाएगा मेरे दोस्तों इसमें तीन पानी हो जाएगा और इसमें हो जाएगा आठ, तीन और आठ हो गया, क्लियर। अब क्या किया है मेरे दोस्तों, अब ये किया है कि बी से पानी का एक बटे चार भाग ए में डाल दिया, बी में कितना पानी है आठ, अब आठ का एक बटे चार कितना होता है दो, बी में पानी आठ यूनिट है, आठ का एक बटे चार होता है दो, बी से दो यूनिट पानी निकाला और ए में दो यूनिट डाल दिया, तो अब रेशियो क्या हो जाएगा पानी का ए और बी में रेशियो हो जाएगा तीन और दो पांच और ये आठ माइनस दो छह, पांच रेशियो छह हो जाएगा। डी ऑप्शन सवाल का आंसर है डी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। इससे पहले आपको एक बात बताना चाहूंगा कि इन सभी सवालों की पीडीएफ और उनके सॉल्यूशन की पीडीएफ आपको हमारे इस टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। ये जो मैं आपको सॉल्यूशन करा रहा हूं CISF HCM 2023 के पेपर की, इनके सभी क्वेश्चन का कंपाइलेशन भी मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे डाला हुआ है और वो भी चैप्टर वाइज फॉर्म में अरेंज करके। बहुत मेहनत लगती है हमारी और हमारी टीम की, और उसमें से बेस्ट थर्टी सवाल जो है छांट के मैं आपको यहाँ पे सॉल्व करवा रहा हूँ। तो ये हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है maths बाय गगन प्रताप, ठीक है भाई। एक मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे साथ यहाँ पर कनेक्टेड हैं। आप सभी बच्चे इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है। जितनी भी वीडियोस है ना, किसी एग्जाम के नोटिफिकेशन, कोई डिटेल, कोई महत्वपूर्ण जानकारी मैं इसी टेलीग्राम चैनल पे डालता हूं भाई, ठीक है दोस्त। सभी बच्चे इसको ज्वाइन जरूर कर लें, वेरीफाइड टेलीग्राम चैनल है, नक्कालों से सावधान रहें, ठीक भाई। चलेगा मेरे दोस्त। अब शुरू करते हैं हम अपना सवाल नंबर सेवनटीन। सोलह सवाल हम ऑलरेडी कर चुके हैं, सत्रहवां सवाल बोट एंड स्ट्रीम का क्वेश्चन है, आसान सा बनाओ जी। एक नाव धारा के अनुकूल 18 किलोमीटर की दूरी तीन घंटे में तय करती है, यानी कि एक नाव डाउन स्ट्रीम जाती है, डाउन स्ट्रीम जाती है 18 किलोमीटर तीन घंटे में, तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड आ जाएगी 6 किलोमीटर पर आवर। धारा की गति इसकी डाउन स्ट्रीम स्पीड का thirty three to one by three percent है। करंट की जो स्पीड है वो डाउन स्ट्रीम स्पीड का thirty three to one by three percent है। Thirty three to one by three percent का मतलब क्या होता है वन बाई थ्री, सिक्स का वन बाई थ्री आ गया यानी कि टू। करंट की जो स्पीड है मेरे दोस्तों वो टू है। तो आपसे पूछा है धारा के विपरीत दिशा में 100 किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा, है ना। 100 किलोमीटर जाने में मेरे दोस्तों कितना समय लगेगा अपस्ट्रीम, ठीक है ना, अपस्ट्रीम। तो आप भैया मुझे क्वेश्चन अगर सॉल्व करना है तो अपस्ट्रीम की स्पीड निकालनी होगी। भाई करंट की स्पीड क्या होती है, डी माइनस यू बटे दो।
आप जानते हैं करंट की जो स्पीड होती है वो कैसे निकालते हैं, डी माइनस यू बटे दो। अगर मुझे करंट की स्पीड दो दे रखी है, ये करंट की स्पीड दो दे रखी है, डाउन स्ट्रीम की स्पीड मुझे छः दे रखी है, तो आप स्ट्रीम की स्पीड कितनी आ जाएगी, दो ही आ जाएगी भाई। छः माइनस दो, चार बटे दो, दो आ जाएगा। अप स्ट्रीम की स्पीड आएगी दो किलोमीटर पर आवर। तो सौ किलोमीटर अप स्ट्रीम जाने में दो की स्पीड से कितना समय लगेगा, पचास घंटे। एकदम सरल सवाल था, बेसिक कंसेप्ट पे। दो सौ इक्कीस रुपए को ए और बी के बीच विभाजित करें ताकि तीन साल बाद ए की राशि पांच साल बाद बी की राशि के जो है बराबर हो। ब्याज दस परसेंट प्रति वर्ष की दर से संयोजित है, ठीक है ना, कंपाउंड इंटरेस्ट है भैया। दो सौ इक्कीस रुपए को डिवाइड करना है, ये आ गया बी ऑप्शन। निहायत ही घटिया सवाल, कलम उठाने की जरूरत नहीं। आप बोलोगे सर कैसे, अरे भाई दो सौ इक्कीस रुपए को डिवाइड कर रहे हो ना दो लोगों के बीच में, ए और बी के बीच में, तो टोटल तो जोड़ के दो सौ इक्कीस आना चाहिए। यहाँ टोटल जोड़ूंगा साढ़े तीन सौ आएगा, यहाँ जोड़ूंगा सिक्स थर्टी वन आएगा, यहाँ ए और बी को जोड़ूंगा एट फोर्टी वन आएगा। एक ही ऑप्शन ऐसा जहां जोड़ के दो सौ इक्कीस आ रहा है, ये आंसर होगा। बात समाप्त, आगे बढ़ जाओ। प्रत्येक तीस परसेंट की दो क्रमिक वृद्धि प्रत्येक तीस परसेंट की दो क्रमिक कमी से कितने परसेंट ज्यादा है? बहुत बेहतरीन सवाल। देखो बच्चों, आप जानते हैं एक्स और वाई, अगर आप किसी भी संख्या को एक्स परसेंट और वाई परसेंट से क्रमागत सक्सेसिवली चेंज करते हैं तो संख्या में कुल कितने प्रतिशत का बदलाव होगा, x plus y plus x y बटे हंड्रेड परसेंट। ठीक है भाई, अगर बढ़ाते हैं तो पॉजिटिव, घटाते हैं तो नेगेटिव। तो अगर आप किसी भी संख्या को थर्टी परसेंट थर्टी परसेंट से सक्सेसिव इंक्रीज करें तो संख्या कितनी बढ़ जाएगी, thirty plus thirty plus thirty गुणा थर्टी बटे सौ, ये आ जाएगा साठ, साठ प्लस नौ, सिक्सटी नाइन परसेंट संख्या इंक्रीज हो जाएगी। और अगर आप किसी भी संख्या को थर्टी थर्टी परसेंट से सक्सेसिव डिक्रीज करें तो कितना चेंज आएगा, minus thirty minus thirty plus minus minus plus ही हो जाएगा, थर्टी गुणा थर्टी बटे सौ, तो ये आ जाएगा मेरे दोस्तों साठ माइनस साठ प्लस नौ कितना आ जाएगा, माइनस के इक्यावन, फिफ्टी वन परसेंट डिक्रीज। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। यानी कि मेरे दोस्तों थर्टी थर्टी परसेंट की तो क्रमिक वृद्धि का मतलब सिक्सटी नाइन परसेंट इंक्रीज है, और थर्टी थर्टी परसेंट से आप सक्सेसिव डिक्रीज करोगे तो फिफ्टी वन परसेंट कम हो जाएगी संख्या। तो यही पूछा है कि सिक्सटी नाइन परसेंट इक्यावन परसेंट से कितना ज्यादा है, तो सिक्सटी नाइन इक्यावन से अठारह ज्यादा है, अठारह बटे इक्यावन, और परसेंटेज में इंटू हंड्रेड परसेंट ये आ जाएगा मेरे दोस्तों। अभी इक्यावन का मतलब मेरे दोस्तों नीचे सत्रह आएगा मेरे दोस्तों, यही सवाल का आंसर होगा, मुझे आगे करने की जरूरत ही नहीं है सवाल को, बी ऑप्शन, बात खत्म। ठीक है जी, आगे बढ़ जाओ। एक विद्युत पंप एक टंकी को चार घंटे में भर सकता है। टैंक में रिसाव के कारण टैंक को भरने में साढ़े चार घंटे लग गए। यदि टैंक भरा हुआ है तो रिसाव को इसे खाली करने में कितना समय लगेगा? एक पंप है जो टंकी को चार घंटे में भर सकता है, एक पाइप है, इनलेट पाइप मान सकते हैं भी चार घंटे में भर सकता है, लेकिन टैंक में एक लीकेज भी है, रिसाव भी हो रहा है, जिसके कारण भरने में साढ़े चार घंटे लग गए, यानी कि इनलेट पाइप के साथ साथ टैंक में एक लीकेज भी है।
एक आउटलेट पाइप भी है भाई, रिसाव भी हो रहा है और भरने में लगे साढ़े चार घंटे, साढ़े चार का मतलब नाइन बाई टू आवर्स लग गया। बोला यदि टैंक भरा हुआ है तो ये जो लीकेज है ये पूरी टंकी को कितने समय खाली कर देगा? तो भैया आसान सवाल, चार और नौ बटे दो का एलसीएम, चार और नौ का छत्तीस। मैंने मान लिया कि टैंक की जो कैपेसिटी है वो छत्तीस है, टैंक में छत्तीस यूनिट पानी आ सकता है। तो भरने वाले पाइप की एफिशिएंसी आ जाएगी नौ और खाली करने वाले की आएगी छत्तीस को नौ बटे दो से भाग करेंगे आठ, तो इन दोनों की एफिशिएंसी आ जाएगी मेरे दोस्तों आठ। यानी कि भरने वाले पाइप की एफिशिएंसी नौ है, दोनों पाइप की एफिशिएंसी मिलाकर मेरे दोस्तों आठ है, तो खाली करने वाले पाइप की एफिशिएंसी कितनी होगी? माइनस का वन, लीकेज की नौ माइनस एक आठ। तो एक एफिशिएंसी के साथ छत्तीस यूनिट को खाली करने में लीकेज पाइप कितना समय लेगा? डी ऑप्शन छत्तीस घंटे लेगा और ये सवाल का आंसर हो जाएगा। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन। एक पाइप एक टैंक को दूसरे पाइप की तुलना में पांच गुना तेजी से भर सकता है। दोनों पाइप मिलकर टैंक को अड़तालीस मिनट में भर सकते हैं, तो धीमा पाइप अकेले टैंक को कितने मिनट में भर पाएगा? एक पाइप एक टैंक को दूसरे पाइप की तुलना में पांच गुना तेजी से भरता है। पांच गुना मतलब अगर एक पाइप की एफिशिएंसी वन है तो दूसरे की पांच गुना है पांच। ये दोनों पाइप की एफिशिएंसी का रेशियो है कि एक पाइप जो है वो सेकंड पाइप से पांच गुना फास्ट भरता है, पांच गुना तेजी से। दोनों पाइप मिलकर टैंक को अड़तालीस मिनट में भर सकते हैं। दोनों पाइप को की, दोनों पाइपों की एफिशिएंसी कितनी है? पांच और एक छह। दोनों पाइप मिलकर अड़तालीस मिनट में भर सकते हैं, टोटल एफिशिएंसी आ गई। सॉरी, ये दोनों पाइप मिलकर मेरे दोस्तों अड़तालीस मिनट में भरते हैं तो कितना भरेंगे? ये ये टैंक की कैपेसिटी आ गई। इसको अगर धीमा पाइप भरेगा तो धीमा पाइप भरेगा वन एफिशिएंसी के साथ कितना समय लेगा? अड़तालीस छिक्का दो सौ अट्ठासी मिनट। तो धीमे पाइप को मेरे दोस्तों टू एट्टी एट मिनट लगेगा अकेले टैंक भरने में। ए ऑप्शन आंसर हो गया। बिल्कुल बेसिक सवाल पूछे गए। रोहन ने साठ वस्तु खरीदी डेढ़ सौ रुपए में, उसमें से एक तिहाई को, वन थर्ड को प्रत्येक सोलह परसेंट की हानि पर बेच दिया। प्रत्येक शेष वस्तु किस कीमत पर बेचनी चाहिए जिससे कि पूरे सौदे पर दस परसेंट का लाभ प्राप्त हो सके? एक जानदार सवाल है, शानदार। सोचो, समझो और करो। सोचो, समझो और करो। रोहन ने साठ वस्तु डेढ़ सौ रुपए प्रत्येक में खरीदी हैं। रोहन ने साठ वस्तु खरीदी और हर वस्तु डेढ़ डेढ़ सौ रुपए की, हर माल डेढ़ सौ रुपए, हर माल डेढ़ सौ रुपए, साठ वस्तु खरीदी। अब एक तिहाई, एक तिहाई का मतलब होता है वन थर्ड। एक तिहाई वस्तु को सोलह परसेंट के लॉस पर बेचा, यानी कि टोटल अगर तीन है, अगर टोटल तीन वस्तुएं हैं तो तीन में से एक वस्तु को बेचा सोलह परसेंट के लॉस पर, तो बाकी कितनी बची? दो। तीन में से एक बेच दी, बाकी बची दो। दो वस्तुओं को कितने परसेंट के प्रॉफिट पर बेचा जाए जिससे पूरे सौदे में सभी वस्तुओं पर कुल मिलाकर दस परसेंट का लाभ हो सके। तो पहले आप मुझे बताओ कि इन बाकी वस्तुओं को, बची वस्तुओं को कितने परसेंट के प्रॉफिट पर बेचना चाहिए। आपसे रुपए पूछा, रुपए डायरेक्ट मत निकालो, पहले निकालो कि भाई टोटल तीन वस्तु में से एक को तो बेचा सोलह परसेंट के लॉस पर, बाकी दो को कितने परसेंट के प्रॉफिट और बेचें जिससे कि पूरे सामान पे दस परसेंट का फायदा हो। भाई टोटल सामान है कितना, तीन वस्तुएं, एक और दो तीन वस्तुएं, तीन वस्तु पे दस परसेंट का फायदा चाहिए, यानी कि थर्टी परसेंट प्रॉफिट होना चाहिए टोटल, तीन दो साम तीस, थर्टी परसेंट का प्रॉफिट होना चाहिए। यहां एक वस्तु पे कितना लॉस है, सोलह परसेंट, सोलह कम सोलह का लॉस है, टोटल तीस आना चाहिए, यहाँ सोलह का लॉस है तो यहाँ कितना होगा, छियालीस परसेंट का प्रॉफिट, फोर्टी सिक्स, छियालीस माइनस सोलह तीस हो गया, छियालीस परसेंट का प्रॉफिट होगा दो वस्तु पर दो रुपए के सामान पर बटे दो, यानी कि ट्वेंटी थ्री परसेंट। यानी कि मैं ये कह सकता हूं प्यारे बालक जी कि बची वस्तु को तेईस प्रतिशत के लाभ पर बेचना पड़ेगा। आपसे पूछा है शेष वस्तुओं किस कीमत पर बेचना चाहिए। भाई हर वस्तु डेढ़ सौ रुपए की खरीदी है, अब डेढ़ सौ रुपए पे तेईस परसेंट का लाभ कमाना है तो कितने बेचना पड़ेगा। अब देखो डेढ़ तीस को मैं ऐसे लिख सकता हूं बीस परसेंट प्लस तीन परसेंट। अब डेढ़ सौ का बीस परसेंट क्या होता है, एक बटे पांच तीस रुपए। अब डेढ़ सौ का तीन परसेंट कितना होगा, पंद्रह तिया पैंतालीस, साढ़े चार रुपए, तो कितने बेचना पड़ेगा, एक सौ चौरासी दशमलव पांच में बेचना पड़ेगा। सी ऑप्शन one eighty four point five रुपया में बेचना पड़ेगा। यही सवाल का उत्तर हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों। बात क्लियर है, एकदम सही बात है, सब बालक समझ पाए हैं। आगे चलते हैं, सवाल नंबर ट्वेंटी थ्री भाई साहब करें। ये सवाल है एवरेज एज वाला। दस साल पहले चार सदस्यों का एक परिवार था, उसकी एवरेज एज थी छब्बीस साल। चार साल की एज के डिफरेंस वाले दो बच्चे के जन्म के बाद परिवार की वर्तमान एवरेज एज सेम है, यानी कि दस साल पहले छब्बीस साल थी, आज भी छब्बीस साल ही है। सबसे छोटे बच्चे की वर्तमान आयु बताओ। देखो दस साल पहले एक परिवार में चार सदस्य थे और इस परिवार की एवरेज एज थी छब्बीस वर्ष। तो दस साल पहले की बात नहीं कर रहे, हम बात करेंगे प्रेजेंट की, वर्तमान की। दस साल पहले मेरे दोस्त एक परिवार की एवरेज एज छब्बीस साल थी, तो अब कितनी होनी चाहिए, छत्तीस। छब्बीस में चार साल बढ़ जाएगा, छत्तीस साल होनी चाहिए, ठीक है ना, छत्तीस वर्ष होनी चाहिए मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ सर, दस साल पहले अगर छब्बीस साल थी तो अब जो है एवरेज दस साल बढ़ के छत्तीस हो जाएगी। कितने परिवार के चार सदस्यों की, कितने मेंबर्स की, चार सदस्य की। तो चार सदस्य की मेरे दोस्तों एवरेज एज होनी चाहिए प्रेजेंट में छत्तीस साल। लेकिन मेरे दोस्तों दो बालक पैदा हो गए इन दस साल के दौरान, बालक पैदा हो गए, छोटे छोटे बालक, बालक तो कम उम्र के हैं, दो बालक पैदा हो गए तो परिवार में सदस्य हुए छह, और इन छह लोगों की एवरेज एज वही है जो पहले थी। पहले एवरेज एज छब्बीस वर्ष थी, आज भी एवरेज एज समान है, आज भी इन छह लोगों की एवरेज एज छब्बीस वर्ष ही है, ट्वेंटी सिक्स ईयर्स। समझ में आया? तो आप मुझे बताओ ये जो दो बच्चे पैदा हुए इनकी टोटल एज कितनी होगी, दो बच्चों की टोटल एज क्या होगी?
छह लोगों की एवरेज एज है 26 साल, तो टोटल कितना होगा? छह गुणा छब्बीस। चार लोगों की एवरेज एज है 36 साल, तो टोटल कितना होगा? चार गुणा छत्तीस से घटा देंगे तो 156 में से 144 घटाएंगे 12 साल। तो दो बच्चों की जो टोटल एज है वो 12 साल है, दो बच्चों की टोटल एज 12 साल है, उनकी एज का डिफरेंस कितना है? 4 साल। यानी कि दो बच्चों की एज का सम 12 साल है, डिफरेंस मेरे दोस्तों 4 साल है दोनों बच्चों की एज में। तो आपसे पूछा है छोटा बच्चा उम्र की बताओ, छोटे बच्चे की उम्र कितनी होगी? दो संख्याओं का सम दिया है, डिफरेंस दिया है, छोटी संख्या पूछी है तो घटा के आधा कर दो। 12 में से 4 घटाएंगे 8, 8 का आधा 4 साल। बड़े बच्चे की पूछेगा जोड़ के आधा कर दो, बारह चार सोलह का आधा 8 साल। बड़ा बच्चा 8 साल का, छोटा बच्चा 4 साल का, ये आंसर हो जाएगा। सिंपल तरीका है, कोई मुश्किल कैलकुलेशन नहीं है। बताओ CISF HCM 2023 का सवाल 24वां, ठीक है ना, थोड़ा टाइपिंग एरर थी मैंने ठीक कर दिया। बताओ एक्स का मान निकालना है, यदि under root one eight four nine plus under root point zero six zero eight plus x बराबर forty three point two five है, एक्स का मान बताओ। देखो ये रूट के अंदर ये वाला एक्स आपको निकालना है, बताओ। नॉर्मल कैलकुलेशन है, यहां पे कोई डिजिटल सम ये सब आपको फर्जी चीजें नहीं लगानी, बताएं। हालांकि आप इस सवाल को ऑप्शन से भी कर सकते हो, ऑप्शन इतने वाहियात और दूर दूर हैं भाई। 1849 का अंडर रूट क्या आएगा? 43। अगर आपको कैलकुलेशन मजबूत करनी है तो 50 तक स्क्वायर याद करो, 43 प्लस, ठीक है, under root point zero six zero eight plus x बराबर 43.25 आपको दिया, ये दिया, आप बोलोगे हाँ जी सर। अब 43 जब उधर जाएगा तो माइनस कर देंगे, माइनस फोर्टी थ्री करेंगे तो पॉइंट टू फाइव आएगा, पॉइंट टू फाइव। अब एक्स का मान निकालना है मेरे दोस्तों, ये आ गया ए ऑप्शन। अगर मैं दोनों तरफ से स्क्वायर करता हूं तो आप जानते हैं 25 का स्क्वायर 625, स्क्वायर करूंगा तो दशमलव लगेगा 4 डिजिट के बाद, पॉइंट जीरो छह दो पांच, ये point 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 zero six zero eight उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो 25 में 60 घटाएंगे 17, पॉइंट जीरो जीरो पच्चीस माइनस साठ सत्रह, तो पॉइंट जीरो जीरो वन सेवन इस सवाल का आंसर है ए ऑप्शन, करेक्ट एकदम। हालांकि इस सवाल का जो सिंपल दिमाग में भी किया जा सकता है भैया, इसमें अगर मैं ये बहुत पॉइंट जीरो सिक्स जीरो एट में यही अगर मैं जोड़ूंगा तो ही ये 625 बनेगा और तभी इसका अंडर रूट 25 आ सकता है। ये स्टेप करने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। आगे बताएं, स्वास्तिक ने विजय को 10% के लाभ पर एक वस्तु बेची, विजय ने उसे 5% का लाभ कमाकर पांच हजार एक सौ संतानवे पॉइंट पांच रुपए में अरविंद को बेच दिया। स्वास्तिक ने इसे कितने में खरीदा था? सक्सेसिव का सवाल भैया, सक्सेसिव के बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं इस बार पेपर में।
स्वास्तिक एक बंदा है, स्वास्तिक ने विजय को एक वस्तु बेची दस परसेंट के लाभ पर। स्वास्तिक ने विजय को बेचा दस परसेंट के प्रॉफिट पर एक सामान। फिर विजय ने पांच परसेंट के प्रॉफिट पर बेच दिया मेरे दोस्तों अरविंद को। विजय ने बेचा मेरे दोस्तों अरविंद को पांच परसेंट के प्रॉफिट में, कितने रुपए में बेचा है? पांच हजार एक सौ संतावन पॉइंट पांच रुपए में, पांच हजार एक सौ संतावन पॉइंट पांच रुपए में बेचा है। ठीक है, तो आपसे पूछा स्वास्तिक ने कितने में खरीदा था, स्वास्तिक का सीपी आपसे पूछा है, सक्सेस नहीं है। स्वास्तिक ने विजय को बेचा, विजय ने अरविंद को बेचा, स्वास्तिक का प्रॉफिट दस परसेंट है, विजय का पांच परसेंट है। स्वास्तिक का जो है सीपी निकालना है। आप इस सवाल को रेशियो से भी कर सकते हो, सौ मान के भी कर सकते हो, फॉर्मूले से भी कर सकते हो। सक्सेसिव के तीन तरीके हैं, सौ मान के भी कर सकते हैं, रेशियो भी कर सकते हैं, फॉर्मूला भी लगा सकते हैं। ठीक है भाई, डाटा आसान है, कोई बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। ऑप्शन देखो, ऑप्शंस काफी ज्यादा दूर दूर है भैया, काफी ज्यादा फर्क है ऑप्शन में, तो मैं अप्रोक्स सॉल्व करूंगा फॉर्मूले से। दस परसेंट और पांच परसेंट का सक्सेसिव कितना प्रॉफिट होता है? दस और पांच का सक्सेसिव होता है दस प्लस पांच प्लस दस गुणा पांच बटे सौ, दस गुणा पांच पचास बटे सौ पॉइंट फाइव, साढ़े पंद्रह परसेंट। दस और पांच का सक्सेसिव साढ़े पंद्रह परसेंट, यानी कि ओवरऑल साढ़े पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट होने के बाद सामान को पांच हजार एक सौ संतावन, पांच हजार एक सौ संतानवे पॉइंट पांच में बेचा गया है, यानी कि साढ़े पंद्रह परसेंट बढ़ाने के बाद पांच हजार एक सौ संतानवे पॉइंट पांच आया है। यानी कि स्वास्तिक का जो क्रय मूल्य है, स्वास्तिक ने किस दाम में खरीदा होगा? स्वास्तिक ने ऐसे दाम में खरीदा होगा जिसको साढ़े पंद्रह परसेंट बढ़ाने पर यह आ जाए, साढ़े पंद्रह प्रतिशत बढ़ाने पर यह आ जाए लगभग बावन सौ रुपए। इसको साढ़े पंद्रह परसेंट बढ़ाऊंगा, दशमलव की बाण आ जाएगी भाई, हाँ ऑलरेडी दशमलव है, और दशमलव निकालूंगा फिर परसेंटेज में निकालूंगा तो एक दशमलव तो नहीं आएगा। इसका साढ़े पंद्रह परसेंट निकालूंगा दिक्कत होगी। ये है डी ऑप्शन, पैंतालीस सौ, पैंतालीस सौ का साढ़े पंद्रह परसेंट, अगर पैंतालीस सौ का पंद्रह परसेंट में निकाला जाए ना, अगर पैंतालीस सौ का पंद्रह परसेंट में निकाला जाए कितना होता है पैंतालीस सौ का पंद्रह परसेंट, चार हजार का पंद्रह परसेंट छह सौ, पांच सौ का पंद्रह परसेंट पिछहत्तर, देखो आया। फिर पैंतालीस सौ का पॉइंट फाइव भी निकल जाएगा मेरे दोस्तों, तो देखो आया ना इक्यावन सौ पिछहत्तर, पैंतालीस से इक्यावन, फाइव वन सेवन फाइव, बिल्कुल इसके नजदीक पहुंच रहा है, है ना। पैंतालीस सौ रुपए को साढ़े पंद्रह परसेंट बढ़ाऊंगा, इसके नजदीक पहुंच रहा है, पूरा भी नहीं निकाला, यानी कि पैंतालीस सौ रुपए ही रहा होगा, फोर्टी फाइव हंड्रेड। फर्जी ऑप्शन नहीं हो सकते भाई। अगर आप इसको साढ़े पंद्रह परसेंट बढ़ाओगे, साढ़े पंद्रह परसेंट बढ़ाने का मतलब एक सौ पंद्रह पॉइंट पांच परसेंट कर देना, क्या दशमलव नहीं लग जाएगा? परसेंट का मतलब बटे सौ, कितने ज्यादा दशमलव आएंगे, दशमलव एक ही आना चाहिए, तो ये फर्जी ऑप्शन नहीं हो सकते। आगे का सवाल, अनुज ने आठ परसेंट जीएसटी सहित सात हजार इकहत्तर दशमलव आठ चार रुपए का एक पर्स खरीदा, यदि जीएसटी बढ़कर दस परसेंट हो जाए तो नया विक्रय मूल्य ज्ञात करिए। जीएसटी दस परसेंट बढ़ा दोगे तो एक सौ दस परसेंट हो जाएगा, ग्यारह का मल्टीपल चेक कर सकते हैं। देखो जीएसटी मतलब टैक्स, हर सामान का प्राइस सौ परसेंट होता है। सौ परसेंट पे अगर आप आठ परसेंट जीएसटी दोगे, आठ परसेंट टैक्स दोगे तो कितना पे करना पड़ेगा भाई? घड़ी का प्राइस है सौ परसेंट, सौ परसेंट पे आपने आठ परसेंट जीएसटी दिया टैक्स, तो आपको पे करना पड़ेगा एक सौ आठ परसेंट। और आपने घड़ी खरीदी है सात हजार इकहत्तर दशमलव आठ चार में। अब अगर जीएसटी को बढ़ा के दस परसेंट कर दें, सौ परसेंट घड़ी का प्राइस है, दस परसेंट उस पर टैक्स लग गया, तो आपको घड़ी खरीदने के लिए कितना देना पड़ेगा? सौ से दस परसेंट ज्यादा, एक सौ दस परसेंट पे करना पड़ेगा। इसकी वैल्यू आपसे पूछी है, ठीक है बच्चों। सिंपल सी बात है मेरे प्यारे भाई, पहली बात तो एक सौ दस में ग्यारह आ रहा है, ग्यारह का मल्टीपल आएगा, ठीक है ना। और दूसरी बात मेरे प्यारे भाई, आठ से चार में जा रहे हैं तो अट्ठू मट्ठू चौसठ, आठ गुना, इकाई का अंक मैच कर लेते हैं, आठ गुना, तो यहां भी एक का आठ गुना मेरे दोस्तों, आठ आएगा एंड में, ये वाला ऑप्शन है डी। ग्यारह का मल्टीपल भी है क्या, देखो सात दो नौ, अभी ये देखेंगे सात सात आठ पंद्रह और चार ग्यारह, पंद्रह चार, पंद्रह और चार का डिफरेंस ग्यारह, ग्यारह का मल्टीपल भी है, है भाई, और यूनिट डिजिट से भी हो रहा है, तो D option must be the answer. बात खत्म, आगे नहीं करूंगा मैं, इतना समय नहीं भैया, बिजी आदमी है। करो भाई साहब। एक हेडफोन का अंकित मूल्य आठ सौ रुपए है, एक दुकानदार ने इसे बीस परसेंट और दस परसेंट की दो क्रमिक छूट पर खरीदा। अच्छा जी, खरीद लिया दुकानदार ने, दो डिस्काउंट लिए, पहला बीस परसेंट का, दूसरा दस परसेंट का। ऐसे एग्जाम में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो चैप्टर है वो प्रॉफिट लॉस और परसेंटेज है। बाकी time speed and distance, time and work ये भी आता है, लेकिन बच्चे कर लेंगे। प्रॉफिट लॉस पे कमांड बनाओ, अगर आपका प्रॉफिट लॉस अच्छा होगा तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, प्रॉफिट लॉस पर, कंपाउंड इंटरेस्ट पे। एक हेडफोन का अंकित मूल्य आठ सौ रुपए, एक दुकानदार ने बीस परसेंट दस परसेंट के दो सक्सेसिव डिस्काउंट पर खरीदा, ट्रांसपोर्ट पर एक सौ चौबीस रुपए खर्च किए, बाद में इस वस्तु को अंकित मूल्य पर ही बेच दिया, उसका लाभ या हानि प्रतिशत बताओ। सुनो बच्चों, आप जानते हैं एक वस्तु का अंकित मूल्य कितना? आठ सौ रुपए, आठ सौ रुपए अंकित मूल्य है। आठ सौ रुपए के सामान पे दुकानदार ने पहले बीस परसेंट डिस्काउंट लिया, आठ सौ का बीस परसेंट कितना होता है मेरे दोस्तों? एक सौ साठ रुपए। तो कितने का हो गया सामान? छह सौ चालीस का। फिर छह सौ चालीस पे दस परसेंट डिस्काउंट ले, छह सौ चालीस का दस परसेंट होता है चौसठ, छह सौ चालीस में चौसठ घटाएंगे तो पांच सौ छिहत्तर, फाइव सेवेंटी सिक्स। नहीं कि दुकानदार ने सामान पांच सौ छिहत्तर रुपए में खरीदा, खरीदने के बाद एक सौ चौबीस रुपए और खर्च किए हैं उसको ट्रांसपोर्ट पे एक जगह से दूसरी जगह तक लाने में, तो सामान कितना पड़ा भी दुकानदार को? छह सौ, सात सौ रुपए का।
सात सौ रुपए का सामान दुकानदार को टोटल कॉस्ट पड़ा। इसके बाद वस्तु को अंकित मूल्य पर ही बेच दिया। अंकित मूल्य कितना? आठ सौ रुपए। तो सात सौ रुपए का सामान दुकानदार ने आठ सौ रुपए में अंकित मूल्य आठ सौ, आठ सौ में बेच दिया, तो कितना प्रॉफिट हुआ मेरे दोस्तों? प्रॉफिट हो गया भाई, ये दो जीरो तो कट ही जाएगा, एक का वन बाई सेवन, और वन बाई सेवन का मतलब चौदह सही दो बटे सात परसेंट का प्रॉफिट हुआ, बी ऑप्शन। तो सवाल देखने में जितना मुश्किल लग रहा था वाकई में उतना ही इजी है। क्लियर हुई बात? ठीक दोस्त, आगे चलते अगला सवाल, 645.8 का वर्गमूल दो दशमलव स्थानों तक ज्ञात करो। अप्रोक्स में वर्गमूल बताना 645.8 का। ओके जी, 25 पॉइंट है, 26 पॉइंट है, ये नहीं हो सकता, ये दोनों ऑप्शन हो ही नहीं सकते, आंसर ए और डी। आप कहोगे सर कैसे? हमें निकालना है 645.8 का। मैं बात जानता हूं कि 25 का स्क्वायर 625 होता है, कि 25 से तो बड़ा है ये नंबर, इसका जब मैं अंडर रूट निकालूंगा, अभी इसका जब मैं अंडर रूट निकालूंगा मेरे प्यारे भाई तो 25 से तो बड़ा आएगा, क्योंकि 25 का 25 का स्क्वायर 625 होता है। अब 26 का स्क्वायर होता है 676, लेकिन ये तो 645 है तो इसका अंडर रूट 26 से छोटा आएगा लेकिन 25 से बड़ा आएगा। अभी दोनों ऑप्शन है, एक 25.84, एक 25.41। अब बताओ मेरे दोस्तों, यानी कि एक साढ़े पच्चीस से बड़ा, एक साढ़े पच्चीस से छोटा है। अगर मैं साढ़े पच्चीस का स्क्वायर निकालू ना, दशमलव को इग्नोर करो, क्या ट्रिक है? ट्रिक आप जानते हैं कि अगर किसी संख्या के एंड में पांच आ रहा है तो उसका स्क्वायर निकाला जा सकता है आसानी से। पांच का स्क्वायर पच्चीस, ये बचा पच्चीस बचा, पच्चीस को अगले नंबर से गुणा करो छब्बीस से, साढ़े छह सौ, ये आ गया मेरे दोस्तों, दशमलव लगेगा दो डिजिट के बाद, साढ़े छह सौ दशमलव दो पाँच, यानी कि six fifty point two पाँच, सिक्स फिफ्टी पॉइंट टू पाँच का रूट आएगा साढ़े पच्चीस, इस सिक्स फिफ्टी से छोटा है छह सौ पैंतालीस, तो अंडर रूट भी साढ़े पच्चीस से छोटा होना चाहिए, साढ़े पच्चीस से छोटा, ये वाला ऑप्शन है सी, सी ऑप्शन। भाई छह सौ पचास दशमलव दो पांच साढ़े पच्चीस का स्क्वायर है, ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव का, ये छह सौ पैंतालीस है, छोटा नंबर है, तो अंडर रूट भी साढ़े पच्चीस से छोटा होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी। आप अप्रोक्स अंदाजा भी मार सकते हो, बट यहां गलत होने के चांस नहीं है। देखो अट्ठाईस क्वेश्चन कर चुके हैं मेरे साथ साथ, आप दो सवाल बाकी हैं। प्रैक्टिस सेशन अगर आपको बढ़िया लग रहा हो तो वीडियो में के एंड में कमेंट जरूर करिएगा मेरे दोस्तों, आप अपनी राय जरूर दें और किस एग्जाम के सवालों का प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो भी मुझे बताएं। यदि P बराबर ये है, Q बराबर ये है, R बराबर ये है, खतरनाक वैल्यू दी है P Q R की फ्रैक्शन में, तो कौन सा स्टेटमेंट सही है?
ओके, चार ऑप्शन है। देखो ये सवाल बहुत ही लॉजिकल भी है, इंटरेस्टिंग भी है, अलग सा है। अ, अच्छा जी, देखो दो रास्ते हैं। अगर आप पी क्यू आर की वैल्यू रख के हर एक वैल्यू को रखो फिर सॉल्व करो, तब पता लगाओ कि हाँ मेरे कलेजे को ठंडक पड़ गई, ये सही है, तो गड़बड़ हो जाएगी। ये सवाल सिंप्लीफिकेशन का नहीं है, सवाल तो नॉर्मल जो है एलजबरा के बेसिक नियमों का है, बोर्ड मास का सवाल है। अगर आप यहाँ पे गौर से देखो तो हमें केवल यहाँ पे कौन सा कथन सत्य नहीं है पूछा है, सॉरी not true, केवल ये चेक करना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही बन जाता है। ये, ये गुणा है मेरे दोस्तों, P गुणा Q plus R, तो गुणा का मतलब हर एक में गुणा होगी, P की Q में, P की R में, ये वाला एकदम सही है। P plus Q divided by R, divide का मतलब हर एक को डिवाइड करो, P को भी R से डिवाइड करेंगे, Q को भी R से डिवाइड करेंगे, ये वाला भी सही है। C option P plus Q multiply R, P plus Q को R से मल्टीप्लाई करेंगे तो P की भी R में गुणा, Q की भी R में गुणा, ये भी सही है, तो यानी कि ये गलत है। P divided by Q plus R का मतलब P divided by Q plus R bracket का मतलब P divided by Q plus R, ये गलत है पूरी तरीके से। P divided by Q plus R का मतलब है P divide upon Q plus R, और इसको आप और कुछ नहीं लिख सकते, इसको आप इस तरीके से नहीं लिख सकते। इसका मतलब हो गया P divided by Q plus R, ये दोनों बातें बिल्कुल भी बराबर नहीं है, तो यानी कि डी ऑप्शन पूर्णतः गलत है। तो इस सवाल का आंसर डी ऑप्शन होगा। ये पी क्यू आर की वैल्यू केवल आपको कंफ्यूज करने के लिए दी है कि आप इसमें उलझ के अपने समय को बर्बाद करते रहें, फिर कहें पेपर आके एग्जाम हॉल से बाहर आके पेपर बहुत मुश्किल था। मुश्किल नहीं था, दिमाग लगाना था हल्का सा। सवाल नंबर 30, पर मुझे तो ये CISF HCF 2023 के पेपर का बेस्ट क्वेश्चन लगा और इसलिए मैं इस बेस्ट सवाल को सबसे आखिर में करवा रहा हूं। सवाल की लैंग्वेज भी बड़ी है, नया भी है क्वेश्चन, ठीक है दोस्त, करके देखो। पहले सवाल को पढ़ो, सोचो, समझो, फिर करो। एक स्कूल में तय हुआ कि विक्की और राजू को आर्थिक मदद मिलेगी। अच्छा, पहले तो यह तय हुआ कि 6 रुपए छात्रों से लिए जाएंगे, 240 छात्रों में से प्रत्येक ने वह राशि दी। भैया दो बच्चे हैं, विक्की और राजू, इनकी आर्थिक मदद करनी है, इनको मॉनेटरी सपोर्ट करना है, फाइनेंशियल हेल्प करनी है। यह डिसाइड हुआ कि भाई हर बालक से छह छह रुपए लेंगे, 240 छात्र हैं, हर एक बालक छह छह रुपए देगा। लेकिन बाद में डिसाइड हुआ कि कक्षा 5 के प्रत्येक छात्र को 2 रुपए वापस कर दिए जाएंगे। कक्षा 5 के छात्र थोड़े बेचारे गरीब हैं, वो 6 रुपये नहीं दे रहे उनके मम्मी पापा, तो उनको 2-2 रुपए वापस कर देंगे। कक्षा 5 में 43 छात्र हैं। शिक्षकों ने 2000 रुपए का योगदान दिया। एकत्र की गई पूरी राशि को विकी और राजू के बीच समान रूप से बांटा गया। जो भी पैसे इकट्ठा हुए उसे विक्की राजू के बीच आधा आधा बांटा गया। लेकिन विक्की ने भी अपनी आधी रकम राजू को दे दी है। विक्की को कितनी रकम मिली? बहुत बेहतरीन सवाल, जबरदस्त क्वेश्चन। देखो, भाई विक्की और राजू की हेल्प करनी है, हर बालक से कितना रुपए लिया जा रहा है? छह रुपए लिया जा रहा है, छह रुपए। बालक है कितने? 240 बालक है, तो कितने रुपए देंगे बेचारे? 240 छिक्का 1440 रुपए बालक देंगे। लेकिन कक्षा पांच के जो बालक हैं उनको डिसाइड हुआ कि उनको दो रुपए लौटा देंगे हम। कक्षा पांच में 43 छात्र हैं, अब हर बालक को दो रुपए लौटाओगे, 43 बालक है तो कितने रुपए लौटाने पड़ेंगे? 86, 86 रुपीज लौटाने पड़ेंगे। अब टीचर हैं, टीचर को तनख्वाह मिलती है, बेचारे बालक कहाँ देंगे इतना पैसा? सभी टीचर ने मिला के 2000 रुपए की हेल्प करी, तो टोटल कितना पैसा इकट्ठा हुआ भैया विक्की राजू को देने के लिए? 1440 में से 2000 जोड़ेंगे तो 3440, इसमें से 86 घटाना है तो पहले 40 घटा लीजिए 3400, फिर 46 घटाना है 46, 46 घटाने का मतलब 3 3 5 4, तैतीस सौ चौवन रुपए, तैतीस सौ चौवन ही आएगा ना, यानी कि तैतीस सौ चौवन रुपए टोटल इकट्ठा हुआ है विकी और जो है राजू को देने के लिए। ठीक, अब यहां से सवाल में और एक इंटरेस्टिंग फेज डाला गया है, जो भी पैसा इकट्ठा हुआ उसे विक्की राजू के बीच समान रूप से बांटा गया, यानी कि आधा आधा। लेकिन विक्की लगा भाई राजू की दशा मुझसे ज्यादा देनी है, विक्की ने अपना आधा पैसा राजू को दे दिया, विक्की को कितना रकम मिला होगा? यानी कि पहले आधा करना है फिर उसका भी आधा करना है। तो एक काम करते हैं कि भाई विक्की और राजू को सपोज दो रेशियो दो के अनुपात में पैसा बांटने का डिसाइड हुआ था, विक्की और राजू को आधा आधा पैसा दिया जाएगा। अगर दो यूनिट विक्की को मिलेगा तो राजू को भी दो यूनिट मिलेगा। अब मैंने दो क्यों माना है, एक रेशियो एक क्यों नहीं लिखा कि एक का आधा करना मुश्किल है, दो का आधा आसानी से हो जाएगा। विक्की और राजू को समान पैसा मिलेगा, विक्की को भी दो यूनिट मिला, राजू को भी दो यूनिट मिला, लेकिन विक्की ने आधी रकम राजू को दे दी, विक्की को विक्की को मिला दो यूनिट, दो यूनिट का आधा होता है एक, एक यूनिट जो है राजू को दे दिया भैया, यानी कि विक्की को कितना मिलेगा, दो माइनस एक एक, और राजू को मिलेगा दो और एक तीन। यानी कि विक्की और राजू के बीच जो पैसा है वो एक रेशियो तीन के अनुपात में बांटा जाएगा, वन रेशियो तीन के अनुपात में बांटा जाएगा, ठीक है ना। जैसे चार हिस्से हुए, अभी दो हम राजू को देंगे, दो हम विक्की को देंगे, ठीक है ना। लेकिन विक्की ने भी अपना आधा हिस्सा राजू को ही दे दिया, तो राजू के पास तो हो गए तीन हिस्से और विक्की के पास बचा एक हिस्सा, ठीक है ना। यानी कि तैतीस सौ चौवन रुपए हमारे पास टोटल हैं। विक्की राजू के बीच बांटना एक रेशियो तीन के रेशियो में, तो विक्की को कितना मिलेगा, एक यूनिट मिलेगा, आउट ऑफ टोटल चार, एक और तीन चार, तो विक्की को मिलेगा इतना पैसा तैतीस सौ चौवन का एक बटे चार, ठीक है भाई। अब यहां पे चार से जब भाग देंगे तो चार अट्ठे बत्तीस जाएगा, बचेगा एक, तो चार तिया बारह जाएगा, यानी कि ये तीन जाएगा, एट थ्री जाएगा, एट थ्री जाएगा, एट थ्री जाएगा, तो आंसर आएगा ए ऑप्शन।
आगे डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। चार अट्ठे बत्तीस, फिर एक बचेगा, चार तीन बारह जाएगा, एट थ्री जाएगा मेरे दोस्तों, eight four eight six eight five नहीं, ये ऑप्शन हट गए। तो ए ऑप्शन इस सवाल का एकदम बेहतरीन सही आंसर होगा। बताइएगा कितना प्यारा अच्छा सवाल है, मतलब एग्जामिनर ने कुछ मुश्किल भी नहीं पूछा, छह लाइन का सवाल भी बन गया, बच्चों को डरावना भी लगा और करने वाले ने कर भी दिया, ठीक है ना। ऐसे और क्वेश्चन बनाने चाहिए, ठीक है दोस्त। तो ये थे CISF Head Constable के बेस्ट 25 क्वेश्चन जो मैंने आपको छांट के करवाए, ठीक है भाई। अगर आपको इस वीडियो से फायदा पहुंचा हो और आप चाहते हो कि मैं और ऐसे ही अच्छे अच्छे सवालों की प्रैक्टिस कराऊं, तो इस वीडियो को अपने जो है दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, सारे सोशल मीडिया पे शेयर करें मेरे प्यारे भाई, ठीक है जी। लाइक जरूर करें, कमेंट्स भी जरूर करें, आपके कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करते हैं। ये जो हमारा चैनल है maths Concept King, ठीक है भाई, जिसपे हम आपको वीडियो देते हैं, ऐसी हमारी एक बुक्स की भी सीरीज चल रही है प्रैक्टिस किंग के नाम से। ये MATHS Concept King मेरे दोस्तों, जिसमें maths के मैंने सारी कंसेप्ट, फॉर्मूला, ट्रिक, शॉर्टकट को हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में लिखा है, थ्योरी है, थ्योरेटिकल बुक। जो बच्चे सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं वो CGL PRACTICE KING की इस बुक को आप ऑनलाइन Amazon या Flipkart से ऑर्डर कर लो, और इसमें चैप्टर वाइज मैंने अच्छे अच्छे सवालों को जो है कंपाइल किया। ऐसे ही सीएचएसएल के लिए भी है, सीपीओ के लिए भी है, ठीक है। बहुत जल्द और भी एसएससी के एग्जाम्स की जो है सेपरेट प्रैक्टिस किंग बुक आएगी, ठीक है जी, ओके। मेंस के लिए भी मेरे दोस्तों सीजीएल और सीएचएसएल मेंस दोनों की एक ही सिंगल प्रैक्टिस बुक है, है ना। जो बच्चे सीजीएल और सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं और मेंस से ही आपके फाइनल सिलेक्शन डिसाइड होना है, तो प्रीवियस ईयर के इन हजार क्वेश्चंस को जरूर सॉल्व करें। सारी बुक चैप्टर वाइज है, विद सॉल्यूशन के साथ है और हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में है। आपको अलग-अलग नहीं भटकना है मेरे दोस्तों, एक ही जगह ऑन the spot आपको सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। हालांकि मैं प्रीवियस ईयर की पीडीएफ अपने टेलीग्राम चैनल पर भी अपलोड करता हूं, तो आप टेलीग्राम चैनल भी जरूर ज्वाइन कर लो। जो बच्चे बुक नहीं लेना चाहते, केवल मोबाइल से प्रैक्टिस कर लेंगे, वहां से पीडीएफ डाउनलोड करो और वहां से क्वेश्चन प्रैक्टिस करो। मेन मोटिव ये है कि आप पढ़ें, मेहनत से पढ़ें, प्रैक्टिस करें, ठीक है भाई। बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए, और ऐसे ही अच्छे और इंटरेस्टिंग एजुकेशनल maths के कंसेप्चुअल सवाल अगर आपको सीखने हैं लेटेस्ट 2023 के अलग-अलग पेपर के, जैसे मैंने इसी चैनल पे सीजीएल का, सीएचएसएल का, सीपीओ का, एमटीएस का, डीडीए का, एसएससी जीडी का, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का, और आज मेरे दोस्त, अ, कौन से करवाया हमने, सीआईएसएफ का, ये सारे जो है एग्जाम्स के क्वेश्चन सॉल्व करवा रखे हैं, ठीक है ना। आप उन वीडियोस को जरूर देखें। धन्यवाद भाई, बाय।